हेलो एफ्रिवन वेलकम यू अल तो माई यूटूब चैनल माईसल्व निहारणजन अन्द स्टुडेंट्स आमें प्रेविएस वीडियो रे अन एग्जामिनेशन रो 25 टेम्सीकूर आमें डिसकोस करते ले वे देखिवा ये पार्ट टू बाकी एमसीकूर आमें देखिवा जो मनें पार्ट वान देखिवा डेसकिप्शन लेख दिया है ची कि यूटूब ये तो में निहारणजन अन्द सर्च करीकी देखिनाई परिवा आमें चैनल को भीजिट करीकी आमें चैनल ले देखिनाई परिवा 26 नंबर फास्ट कूस्ट नम पचरा गोला फ्वाइ डिड़ दो लास्ट टू स्टूडेंट्स लीफ तो हैरो कहें की सेसो दीजोन चात्र हैरो चाड़ी देए थिले कहें की सेसो दीजोन चात्र हैरो चाड़ी देए थिले हैरो स्कूल कू कहें की सेसो दीजोन चात्र चाड़ी देए थिले BEFORE HE GOT INTO HERO हैरो कुछ जीवा पूर्बरू Churchill क्यों ठाहरे पूरबरू प पढ़ु थिले हैरो स्कुल कुछ जीवा पूर्बरू Churchill पूर्बरू क्यों ठाहरे पढ़ु थिले पिलाने कमेंट करी कहीलो देखीबा को मने 1st कमेंट करी पढ़ चाहर राइट अंचर काण अब येस जो मने एटन लिखुचा इवा राइट तो 27 नमबर आमरो राइट अंचर हाब अप्सान A E-T-O-N हाब एटन ओके मने हेरो रे पढ़िवा पूर्बरू चर्चिल एटन रे पुड़ू थले जो मने अप्सान A लिखुचा इवा राइट एवे सिला कोस्टी नमबर 28 कोस्टी नमबर 28 रे पचरा गला Why did many visitors wait on the school steps to see Churchill? कहें कि अनेक जन विजिटर स्कूल स्टेप रे वेट कूर थले चर्चिल को देखा करी बापाईं तो एट ठीपलावने राइट अंचर कोण हाब आएट राइट अंचर बाप्सान A कहें किना his father वाजान eminent person तांकर बापा जने प्रक्ख्यात लोको थिले तांकर बापा Winston Churchill नमबापा जने प्रक्ख्यात लोको थिले तेनु अनेक जन विजिटर स्कूल स्टेप रे चर्चिल को देखिया आपाईं वेट करी थिले एवे देखिवा question number 29, question number 29 रे कहाँ गला Who was Lord Randolph Churchill पिलान कमेंट सेक्षेन कमेंट को लेखियो लेखा देखिवा किये first लेखिपारूची Who was Lord Randolph Churchill मुझे तमा सम्मस्तांगर comment देखिपारूची एठी Lord Randolph Churchill किये विली पचराँ गला काँण हब राइट अंचर option A, author's father, option B, the author's teacher, option C, a political leader, option D, the headmaster of pharaoh तो राइट अंचर काँण हब? नाइट राइट अंचर हब option A, the author's father Lord Randolph Churchill was the author's father, Lord Randolph Churchill author कर बापा धिले then question number 30, question number 30 रावं पहचे रागला Who was the leaders of house of commons and chancellor of the execuer? किये house of common law leader थिले और chancellor of execuer थिले एट अपदवी रे किये थिले? तो राइट अंचर काँण हब पिलाने comment करी कि लेखाऊ मुझे समस्तां comment देखिपारूची देखिवा किये first लेखिपार चा अंचर Yes, जो मने अपसान सी ले खुचा, you are right, Lord Randall Churchill Lord Randall Churchill, जे की Winston Churchill कर बापा, से leader of the house of commons थिले House of commons बाम जेम ती लोकोस बाची से भलया House of commons राव लीडर थिले, और chancellor of execuer थिले, दीटा पदवीरे से थिले Then question number 31 What was the disrespectful remark that Churchill frequently heard from the visitors? Churchill visitors मने गठारू, Churchill परिदर्शक कारी मने गठारू, केउं भलया? Disrespectful असन मन्या मन्तब्य सोनिवा को बाउ थिले The right answer काण हवा? 31 number Yes, A, जो मने A लेखुचा, you are right, why he lost of all Churchill जो disrespectful remark सोनू थिले, visitors मने गठारू, से disrespectful remark थिले Why he was last of all, काहें की से सोब बेले, last day आसुची एव भलया comment कर तुले, एव भलया मन्तब्य दोधुले वीजितर मन्ये Okay, काहें की से सोब बेले, last day आसुची एव भलया असन मन्या मन्या मन्तब्य दोधुले एव आसुला question number 32 Question number 32 रे question करा गला What was the advantage that Churchill had over the cleverer boys? तो cleverer boys मन्या मन्या थारू, Churchill क्यों advantage हासिल करी परी थिले? तो आँमा right answer आँसर हभब Option B, he learned English thoroughly से English को भूत thoroughly सिखी परी थिले से English को भूत thoroughly टिक्निक भाबरे, भूत भलो हाबरे सिखी परी थिले जो मने अप्सान B लेखुच, you are right, he learnt English thoroughly हब Then question number 33, question number 33 याउंग पचरा आईछी What was और अयार्द Cleverer boys taught Cleverer boys मानुकु कौन सिख्ख्या दिया जाओ धिला Cleverer boys मानुकु कौन सिख्खा जाओ धिला तो राइट आंसर कौन हब Yes, मुद दो भर comment देख्या पारुछी जो मने एले खुच आप्सान, एले खुच आप्सान, you all are right Greek and Latin Cleverer boys मानुकु Greek आउं लाटिन सिख्ख्या दिया जाओ धिला Okay, very good Then question number 34, question number 34 ये कौन सिख्खा जाओ धिला जो मने एले दुर्बोल पिला थिले जो मने एले भल भल पाठ़ पड़ी पार्णो थिले शेई भलया दुर्बोल पिला मानुकु कौन सिख्ख्या दिया जाओ धिला तो तो इठ्या मुद राइट आंसर ब Option D English Yes, you are right, जो मने एले एले खुच आप्सान, you are right तठी जो माने दूरबल पिला थिले समानुको इंगलीज सिखा जाओ थिला आओ जो माने ठीके चालाख पिला थिले समानुको लाटिन पढ़ा जाओ थिला ओके दिखिले समानुको लाटिन आओ ग्रिक सिखा जाओ थिला क्लेवर पिला मानुको लाटिन आउ ग्रिक आउ दुरुपड़ पिला मानुको इंगलीस पढ़ा जाओ थिला then 35 नमबर कोस्चिन who was Churchill's English teacher किये Churchill कर इंगलीस टीचर थिले किये Churchill कर इंगलीस टीचर थिले पिला ने ठी राइट अंसर काण हब ना येस Mr. Somerville जो मना अपसान D ले खुचा You are right एठेव Mr. Somerville तो Churchill कर इंगलीस टीचर थिले Mr. Somerville Excellent जो मना अपसान D ले खुचा You are good तो एठी राइट अंसरला Mr. Somerville Churchill कर इंगलीस टीचर थिले then question number 36 what story was Mr. Somerville charged with what duty was Mr. Somerville charged with Mr. Somerville क्यों भली आए duty रे चार्ज थिले क्यों भली आए duty रो सहितासे चार्ज थिले बली कहायी छी क्यों भली आए कर्तब्यकु नहीकी से active थिले तो ठी राइट अंसरा मरहब option C to teach English to the stupidest boys stupidest boys मानको English सिखेवा सब ठारू दूस्टा मी पूर्ण पिला माननको दूस्टा पिला माननको English सिखेवा कामरे से पुरा कर्तब्यरे से पुरा पुरी चार्ज थिले active थिले एबे अच्छी question number 37 what did the boys learn thoroughly from Mr. Somerville boys माने Mr. Somerville को ठारू thoroughly कौन सिख्या करू थिले एठ्या मा राइट अंसर कौन हब ना English cursing पिला नहीं पड़ी थिर English cursing English cursing means dividing sentence into different parts गोटे sentence को different different parts रे divide करिवा तर प्रतिक पार्ट ग्रामार कू डिट्रोमेन करिवा चिन्हाट करिवा प्रतिक पार्ट रो ग्रामार कू ओके English cursing रो मिनिंग होई सहिया तो boys माने Mr. Somerville को ठारू thoroughly English cursing सिख्यू थिले माने उट लांग sentence को भागो भागो करिकी तर ग्रामार कूसे माने चिन्हाट करू थिले then question number 38 how long did Churchill remain in the third fourth Churchill केते समय पर जन्त थार्ड फोर्थ रही थिले थार्ड फोर्थ थार्ड फोर्थ means थार्ड सेक्षन और फोर्थ स्टांडर okay 14 सेन्हों थार्ड सेक्षन रहे केते दिन पर जन्त चर्चिल रही थिले यठा मारा राइट आंसर होब three times as long as anyone else okay how long did Churchill remain in the third form fourth थार्ड आंसर भो three times as long as anyone else अन्यमान कपे ख्या ये तिनी गुणा अधिका three times तिनी थर अधिकार okay then question number 39 what did Churchill get into his bonds Churchill केउं जिन्सों को आयत्य करे ने थिले get into his bonds मने कौन आयत्य करे ना भा okay बस सिखी न भा बहुत easily capture करे ना भा बहुत easily सिख्या करे ना भा तो चर्चिल केउं जिन्सों को बहुत easily सिख्या करे ने थिले तो थिया मा right answer कौन हब नैठी right answer हब essential structure of the ordinary British sentence option A is तो right answer जो मने option A ले कुछ ये वा right तो चर्चिल कौन सिख्या करे ने थिले essential structure of the ordinary British sentence साधरन ब बिटीच बाक्यों ब गुरुत पून गठनों को essential structure और जरूरी गठनों को सिख्या करे ने थिले British बाक्यों गुडीकर साधरन ब बिटीच बाक्यों गुडीकर जरूरी गठनों को चर्चिल आयत्तों करे ने थिले okay Then question number 40, question number 40 रामुग पचरा आगला What hard Churchill's school fellows who are good at Greek and Latin came down to? Churchill कर a school fellows मने, Churchill कर a school friend मने जो मने की Greek आउ लाटिन रे भला थिले, से मने को थिरे डाउन ही जाओ थिले Churchill कर a school fellows मने, जो मने की Latin आउ ग्रीक रे good थिले भला थिले से मने को subject रे डाउन ही जाओ थिले जो मने, अब संसीले कुछ राइट, common English Common English is the right answer की Churchill कर a school fellows मने जो मने की Greek आउ लाटिन रे good थिले, भला थिले से मने common English रे down ही जाओ थिले एवे सेला question number 41, question number 41 रामुग पचरा आगला Why did not Churchill feel himself at any disadvantage? काहें की Churchill निजो कूण सी disadvantage feel करू नो थिले निजो कू अन्यमान गठारू किछी गुणोरे कौम बली काहें की भाबू नो थिले काहें की ना थि right answer पिलावनेहब Yes, option A is the right answer Because he had learned the language required to earn a living काहें की से से भास सिखी नहीं थिले तेनुसे निजो कू disadvantage feel करू नो थिले निजो कू किछी गुणोरे कौम बली से भाबू नो थिले एबेस विया question number 42 Question number 42 रहां question करा गला In whose favor was Churchill biased? In whose favor was Churchill biased? एथि right answer काहें हब Right answer हब option बसी Boys learning English की को माननकर सपक्ख्योरे चर्चिल थिले? चर्चिल को माननकर सपक्ख्योरे थिले? एथि right answer boys learning English की पिलामने English सिख्या करंतू चर्चिल से ही सपक्ख्योरे थिले Clear? जो मने अवसंचीले कुछ You all are right? जो मने भी बुजी पारनों टिके कारो डाउट रो हुची मुझ समस्तम सजेस्ट करी भी तमां YouTube निहारांजोरे नंद सार्च करी की यार explanation वीडियो गोड़े हो सब गोड़ा देखीनियो Then question number 43 What would Churchill do if he or to decide what the boys should learn? जद्धी Churchill कु decide करिया कु कहा जाए Churchill कु जद्धी decide करिया कु कहा जाए कि boys माने कौन पढ़िवा उचीत boys माने कौन सिख्या करिवा उचीत ते बे से कौन करिवे तथी right answer आमर हब Option A He would make them all learn English से माने सम्मस्तम कु से सम्मस्तम कु English सिख्या करिवा कु देवे जो question थी ला What would Churchill do if he or to decide who are the boys should learn? जद्धी Churchill कौन करिवे जद्धी ताहु decide करिया को हब कि boys माने कौन सिख्या उचीत तो से कौन करिवे न He would make them all learn English से माने सम्मस्तम कु English सिख्या इवे Okay Then question No.44 Question No.44 फोर्याम कुस्सिन पचेरा गल्ला Churchill उइले लेड़द क्लेभर वान्स लर्न लाटिन आज ए और अन ड्यास Churchill क्लेभर पिला मानुकु लाटिन कु गोटे क्यूं भाबरे लाटिन सिख्या करियाकु देब्बे तेठी राइट आंसर अप्शन नुबर B जोबाने अप्शन B लेखुचो इव अला राइट कि चर्चिल क्लेभर पिला मानुकु लाटिन कु गोटे अनर हिसाबरे आज आन अनर गोटे अनर हिसाबरे लाटिन सिख्या करिवाकु दे बेजो माने चालाक पिला अचनती तांकु चर्चिल लाटिन गोटे अनर हिसाबरे पढ़िया पाई अनुमती देबे जोदी तांकु निस्पतिन बागु दिया जाए तो देन 45 नमबर कोसी नमर धिला चर्चिल उइल लेट दो क्लेभर वान्स लॉन ग्रीक आज आन ड्यास चर्चिल क्लेभर पिला माननुकु ग्रीक कु क्यों भली भाबरे चिख्या करिवाकु देबे एडि पलाणने राइट आन्सर वाट ट्रेट ग्रीक आजान ट्रेट ग्रीक कुटे स्पेशल प्लीजर हिसाबरे तांकु देबे ट्रेट मानने होची स्पेशल प्लीजर स्पेश्याल प्लिजोर हिसाबर से ग्रीक सिख्या करिवाकु क्लेभर पिलानुग देब्बे इड़े पिलाने भेरी इंपोर्टन कोसिन तोम पाई एक्जामरी पिलाने बहुत कन्फूजन भूनती 44 और 45 नमबर एक यान देखिनी हो 44 नमबर तुमको हागला लाटिन को से ग्लेभर पिला मानुग क्यों बोली हाबरी शिख्या करियाकु देब्बे ना लाटिन को गोटे अनोर्स हिसाबर देब्बे चर्चिल ग्लेभर बोईज मानुग को लाटिन वीशोय को गोटे अनोर्स हिसाबर पढ़िया पाई देब्बे वो चोर्चील कले बला माननों को अज एत्रेट गripे लमनना को लाटिन को उनीर को आननो घ्रीग औस ओने पले ने अद लेखेपे किच श्युआ को रापका़ abort रीख आज़ ट्रेट, ओके, दन कोशिन आवर फोटीजिक्स रे पूंग पचे रागला, वाट उड़ बी दो अनली थिंग चार्चिल उड़ वीप दो क्लेभर बोईज फोर, क्यों कामा पाईं, काहें की चार्चिल, ओके, चार्चिल बोईज मानुकु, क्लेभर बोईज मानुकु बाड़ेईबे, को कारण पाईं, चार्चिल बोईज मानुकु बाड़ेईबे, ते ठामा राइट आंसर काण हब, ते राइट आंसर आप्सों नमबर C, not knowing English English न जानी बाँ जगू English न जानी बाँ जगू जदी समाने English न जानी बे ते बे Churchill से clever boys बाई जबानों को बड़ेई बे ओके दन 47 नमबर कोशें थिला When did Churchill first went to Haro Churchill के बे प्रथमें Haro को जाई थिले Churchill के उन समयरे Haro को जाई थिले Haro स्कूल को के उन समयरे Churchill जाई थिले ठीर आइटा अंसर अब Yes जो मनने पिला मनने option A लेखुचा You all are right एटी A हवा अंसर In the summer term Excellent जो मनने A लेखुचा You are good In the summer term Summer term रे Churchill Haro स्कूल को जाई थिले Then question number 48 Question number 48 राम पचरा कला How was the swimming bath at Haro Haro रो swimming bath के मिती थिला Haro रो swimming bath के मिती थिला इठी हमो राइटा अंसर बो Option number B Like a bend of a river नदी रो बांको सदूर्श नदी रो बांको भलिया Haro रो swimming bath थिला Okay जो मना option B लेखुचा You are right The Haro रो swimming bath टा A swimming pool टा गोटे नदी रो बांको सदूर्श थिला Then एबे देखिवा next question आमको 49 नमबर question रे पचरा ही थि How many bridges did the swimming bath have crossed it? Okay How many bridges did the swimming bath have crossed it? The swimming bath रे के ते टा bridge, के ते टा पलो क्रोस करी थिला जो नदी रो बांको सदूर्श थिला स्विमिंग बात थिला स्विमिंग बात रो ए पाखरू से पाखकू के ते टा bridge क्रोस करी की जाई थिला एठी राइट आंसर कोण रोबो ना option B Two bridges Okay जो मने बाशन B लेखुचा You are right, excellent एठी राइट आंसर रव टू Okay How many bridges did the swim bath have crossed it? आंसर रव टू दी था पलो स्विमिंग बाथ रे बाशन B ले क्रोस करी की जाई थिला Okay Then question number 50 अचिया मरो The school possessed the biggest dash Churchill had ever seen से स्विमिंग बाढ थिला गोटे बड़ कान थिला जहा की Churchill पूर्बरू केब्बे देखी न थिले से स्विमिंग रे स्विमिंग बाढ थिला जहा की Churchill पूर्बरू केब्बे देखी न थिले एठी राइट आंसर कान हाब? ना राइट आंसर हाब option C Yes, जो मरे option C लेकुचा You all are right स्विमिंग बाथ तो स्विमिंग बाथ चर्चिल हाड एभर सिन तो से स्विमिंग बाथ देखी न थिले जहा की Churchill पूर्बरू केब्बे देखी न थिले ओके पिलावने एब भले हाब रे आमार MCQ रो पार्ट 2 कमप्लेट ही ची मूं पार्ट 3 रे आहोरी 25 टा MCQ एच अप्टर तों प्रभाइड करदा भी सो पार्ट 3 वीडियोग देखी हो जो आने पार्ट 1 को देखी न डेस्क्रिप्सने मूं लिंक देई दीची तो आदो क्लिक करी की देखी ने परिवा ओके थांक्यू अल थांक्यू भेरी मच जो मने में चनल नुआस चा सस्काइब करेंगा सस्काइब करेंगा बेल लाक उने प्रेस कर दिया और तो मने फ्रेंड मनेंगा सहित अधिकरू अधिका स्यायर करा